यह देखिए हो गया काम जब मैं पूछता था क्या कर रहे हो आज कल क्या कर रहे हो जवाब मिलता था राहुल जी हम तो बेरोजगार हैं जहां भी जहां भी मैं गया जहां भी पीजेपी की सरकार थी सारे के सारे युवा हम तो बेरोजगार है देखना चाहते हैं तो मैं दिखाता हूँ यहाँ पे बेरोजगार जुवा जो हैं हाथ उठागे दिखाईए यह देखिए हो गया काम तो प्रदेश में जहां भी देखो बेरोजगार युवा आपको मिलेंगे और जब मैं बहिया एक सेकंड बोलने दीजे और जब मैं उनसे पूछता था अच्छा रेलवे स्टेशन में रेलवे स्टेशन में मुझे एक विवा मिलता है कुली जो कपड़े पहनते हैं लाल रंग के कपड़े पहनते हैं लाल रंग के कपड़े पहनते हुए मुझे मिलता है मैंने बात्चीत शुरू की मैंने कहा कुली बनने से पहले तुम्हारा सपना क्या था कहता है राहुल जी मैं एंजिनियर बनना चाहता था मैंने पूछा क्या हुआ कहता है राहुल जी मैंने सिविल एंजिनियरिंग की डिग्री ली हजारों रुपे मैंने प्राइवेट कॉलिज को दिये रोजगार नहीं मिला आज मैं कुली का काम कर रहा हूँ ये इस प्रदेश की और इस देश की सच्चाई है युवाओं में कोई कमी नहीं है उर्जा है प्रदेश को मजबूत पनाना चाहते हैं देश को खड़ा करना चाहते हैं मगर ये देश गरोणों युवाओं को रोजगार नहीं दे पा रहा है तो सवाल उठता है ये हो क्यों रहा है युवाओं में कोई कमी नहीं है अगर कमी होती तो हम कहते हैं देखो भério backyard युवा काम नहीं करना चाहते युवाओं में कमी है इसलिए रोजगार नहीं है मगर युवाओं में कोई कमी नहीं है दुनिया के सबसे कर्मत होश्यार युवा हमारे देश में है इस प्रदेश में है लाकों यूवाँ से मैं मिला हूँ कोई कमी नहीं है बहुत अच्छी समझ है उर्जा है मगर रोजगार नहीं तो सवाल है क्यों नहीं भाहियों बेनों रोजगार बड़े उद्योग पती नहीं देते रोजगार छोटे भी अपारी जो स्मॉल एंड मीडियम बिजनस चलाते है जो स्मॉल स्केल मीडियम स्केल मैनुफैक्चरिंग करते है जो दुकान चलाते है ये लोग रोजगार दिलवाते है ऐसे हिंदुस्तान में पहले लाको छोटे छोटे यूनिट हुआ करते थे कोई लोहे का काम करता था कोई छोटी ओटो कंपोनेंट्स का काम करता था मैनुफैक्चरिंग करता था छोटे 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 लाको यूनिट्स थे ये हमारे युवाओं को रूजगार देते थे नरेंद्र मोधी जी आए BJP की सरकारें आए और उन्होंने इन यूनिट्स पर आकरमन शुरू कर दिया छोटे वियापारियों पर small medium business पर आकरमन शुरू कर दिया, कैसे किया नोट बंधी और GST GST भाईयों और बेहनों ये tax नहीं है GST किसानों पर छोटे वियापारियों पर small और medium business वालों पर आकरमन है, ये हत्यार है GST छोटे businesses को मारने का खतम करने का हत्यार है